एक मौत ही ऐसी होनी है जिसे कोई नहीं टाल सकता। यह ना ही इंसान की पहचान देखती है और ना ही उसका धर्म। किसी का शमशान घाट में अग्नि देकर अंतिम संस्कार किया जाता है तो किसी को कब्र में दफनाकर। जब कभी आप शमशान घाट गए हो तो आपने देखा होगा कि वहां शिवजी की मूर्ति या तस्वीर जरूर लगी होती है। आखिर शिवजी की ही तस्वीर शमशान घाट में क्यों लगाई जाती है? और क्या आप जानते हैं कि भगवान शिव अपने शरीर पर भस्म क्यों लगाते हैं? आज इन्हीं के पीछे छिपी वजहों से हम आपको रूबरू कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव को मृत्यु का स्वामी माना जाता है, जिस कारण मृत्यु के बाद मृत शरीर को शव कहा जाता है। भगवान शिव के अनुसार शरीर नश्वर है। दरअसल एक बार शिवजी को मां पार्वती ने बिना कारण के प्रणाम करते देखा, जिसके बाद मां पार्वती शिवजी से पूछती हैं कि आप किसे प्रणाम कर रहे हैं। प्रभु उत्तर देते हैं कि यदि कोई एक बार राम कहता है तो मैं उसे 3 बार प्रणाम करता हूं। जिसके बाद मां पार्वती उनसे पूछती हैं कि आप शमशान घाट क्यों जाते हैं और भस्म अपने शरीर पर क्यों लगाते हैं। शिवजी मां पार्वती को शमशान घाट ले जाते हैं और कहते हैं कि यहाँ किसी अपने का अंतिम संस्कार करने आए लोग राम का स्मरण करते हैं। इस शव के कारण मुझे बहुत से लोगों से राम का नाम सुनने को मिलता है और इसी बात के लिए मैं शव का सम्मान करता हूँ, इसे प्रणाम करता हूँ और इसकी अग्नि शांत हो जाने के बाद बचे भस्म को अपने शरीर पर लगा लेता हूँ। इसी कारण भगवान शिव का वास शमशान घाट में भी माना जाता है, जिस कारण शमशान में भगवान शिव की मूर्ति लगाई जाती है।